नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे राजनीति से जुड़ा हुआ एक महत्वपूर्ण प्रश्न जो मध्य प्रदेश की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में पूछा जाता है कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं में। प्रश्न बनकर आता है कि शीत युद्ध के चार प्रमुख कारण कौन कौन से थे या फिर शीत युद्ध के चार प्रमुख कारण लिखिए। तो हम देखते हैं इसका उत्तर। शीत युद्ध के चार प्रमुख कारण निम्न थे। पहला कारण था शीत युद्ध का कारण संघर्षों की अनिवार्यता, यानी शीत युद्ध का कारण क्या था? संघर्षों की अनिवार्यता। दूसरा था दूसरे विश्व युद्ध के बाद, जब दूसरा विश्व युद्ध हुआ उसके बाद अमेरिका तथा सोवियत संघ के बीच वैचारिक मतभेद हुए। क्या हुए? वैचारिक टकराहट हुई, मतभेद हुए, यानी कि लड़ाई झगड़े हुए विचार, विचारों वाले की वजह से तनाव पैदा हुआ। इस विचारधाराओं का परस्पर टकराव ने किनका रूप ले लिया? शीत युद्ध का रूप ले लिया। यानी जो द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात क्या हुआ? अमेरिका और सोवियत संघ के बीच वैचारिक मतभेद हुए। वैचारिक मतभेद के चक्कर में दोनों में आपस में टकराव हुआ और इसे शीत युद्ध का जन्म हुआ। ये दोनों देश आपस में लगे हुए थे कि जो छोटे छोटे देश टुकड़ों टुकड़ों में अलग अलग हो गए थे, इनको अपनी तरफ कैसे आकर्षित करें, तो बस वहीं से शीत युद्ध का जन्म हुआ। तीसरा है शीत युद्ध को पुष्पित एवं पल्लवित, यानी कि पल्लवित और पुष्पित मतलब होता है फलना फूलना, करने में सोवियत संघ तथा पश्चिमी देशों के परस्पर आपसी संदेह एवं अविश्वास ने भी निर्णायक भूमिका का निर्वहन किया। यानी जो शीत युद्ध को जो फला फूला फूला शीत युद्ध, उसको फला फूला करने में सोवियत संघ तथा पश्चिमी देशों के परस्पर आपसी संदेह एवं अविश्वास ने भी निर्णायक भूमिका का निर्वहन किया। यानी पश्चिमी देश होते थे, अगर हम सोवियत संघ के साथ चले जाएंगे तो हमारा वर्चस्व कम हो जाएगा। चौथा है विजित। विजित मतलब विजय प्राप्त प्रदेशों पर नियंत्रण की इच्छा, मतलब जीत, जीते हुए, जीते हुए प्रदेशों पर नियंत्रण भी इच्छा और परस्पर विरोधी प्रचार भी शीत युद्ध का एक प्रमुख कारण रहा है। ठीक है ना, यानी कि ये देश मेरे में शामिल हो जाए, ये देश मेरे अंदर शामिल हो जाए, ये देश मेरे अंदर शामिल हो जाए, तो इससे क्या हुआ, शीत युद्ध फलता फूलता रहा और शीत युद्ध का एक कारण बना। यानी कि कौन कौन, अमेरिका और सोवियत संघ के बीच जो वैचारिक मतभेद हुआ उसी को हम कहते हैं शीत युद्ध। शीत युद्ध कहीं ना कहीं आज भी छद्म रूप में लड़ा जा रहा है। एक देश दूसरे देश से को हराना चाहता है वैचारिक मतभेद पर या फिर वैचारिक स्तर पर। उम्मीद है दोस्तों आज का वीडियो को पसंद आया होगा, समझ भी आया होगा। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।